durg के चिखली में बन रहे निर्माणाधीन गोल्फ कोर्स का पोर्च भरभरा कर गिर जाने से करीब 12 मजदूर घायल हो गए, जिसकी जानकारी लगते ही मौके पर पहुँची जेवरा सिरसा पुलिस ने सभी घायलों को अलग अलग अस्पताल में भर्ती कराया, जहां उनका उपचार जारी है।
durg जेवरा सिरसा चौकी अंतर्गत ग्राम चिखली में बुधवार की शाम गोल्फ कोर्स में बन रहा क्लब हाउस का निर्माणाधीन पोर्च अचानक भरभरा कर गिर पड़ा। इस दौरान वहां पर कार्य कर रहे लगभग 12 मजदूर घायल हो गए। मौके पर पहुंची जेवरा सिरसा पुलिस ने एम्बुलेंस की मदद से घायलों को अस्पताल तक पहुंचाया, जहां उनका उपचार किया जा रहा है। इस मामले में जेवरा सिरसा चौकी प्रभारी खगेंद्र पठारे ने बताया कि चिखली में संजय बाफना का गोल्फ कोर्स है, वहां पर क्लब हाउस में पोर्च निर्माण का कार्य किया जा रहा था। पोर्च निर्माण के लिए सेंटरिंग कार्य किए जा रहे थे। इसी दौरान शाम को अचानक सेंटरिंग भरभराकर गिर पड़ा। कार्य कर रहे मजदूर इससे घायल हो गए। घटना के बाद मजदूरों को तुरंत जिला अस्पताल, साई अस्पताल, महिमा अस्पताल में ले जाकर भर्ती कराकर मजदूरों का एक्सरे, सिटी स्कैन कराया जा रहा है। बता दें, जिले के तीन अस्पतालों में घायलों का उपचार किया जा रहा है, जिन्हें गंभीर चोटें आई है। वहीं घायल हुए मजदूरों में से चार मजदूरों को जिला अस्पताल, पांच मजदूरों को महिमा अस्पताल और पांच मजदूरों को साई अस्पताल केलाबाड़ी durg में भर्ती कराया गया है। यहां से कुछ मजदूरों को गंभीर हालत के चलते बीएम शाह हॉस्पिटल भी रिफर किया गया है। इसी कड़ी में निर्माण के दौरान सुरक्षा की अनदेखी की गई है, जिसकी जाँच जेवरा पुलिस कर रही है। आपको बता दें, इतने बड़े स्लैब की ढलाई के दौरान सुरक्षा का बिल्कुल भी ध्यान नहीं रखा गया था। जेवरा सिरसा चौकी पुलिस के मुताबिक किसी मजदूर को 27 फीट ऊंचाई में काम करने के बाद भी ना तो हेलमेट दिया गया था और ना ही अन्य सुरक्षा के उपाय बताए गए थे। वहीं सेंटरिंग की मजबूती को लेकर भी लापरवाही घोर बरती गई है। ACN news के लिए durg से नसीम फारूकी की report.